नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NBC 24 पे। मैं रत्नेश पांडे आप सभी दर्शकों का बहुत स्वागत करता हूं। देखिए, Bihar में इस वक्त मानसून सत्र चल रहा है और पिछले दिनों यानी कि बीते दिनों आपने एक तस्वीर देखी कि मानसून सत्र में अग्निपथ योजना के विरोध में जहां एक तरफ आरजेडी विधानसभा से अलग निकली, वहीं जदयू भी विधानसभा में मौजूद नहीं रही। दूसरी तरफ बीजेपी के सभी विधायक वहां पे मौजूद रहे। यानी कि इतिहास में, विधानसभा के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि जब अग्निपथ मुद्दे पर कहीं ना कहीं जदयू जो एनडीए घटक दल में मौजूद है और आरजेडी जो विपक्षी दल है वो दोनों अलग अलग हुए। यानी कि विपक्षी दल के साथ जदयू भी साथ आई अग्निपथ योजना के विरोध में, कहीं ना कहीं ये तस्वीरें बता रही थी। और जहां एक तरफ Bihar में मानसून सत्र चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ कल बीते दिनों देर रात केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan मुख्यमंत्री nitish kumar से मिलने पहुंचे हैं। यानी कि जहां एक तरफ मानसून सत्र में जहां हंगामेदार रहा, वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री का सीधे मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात करना कहीं ना कहीं Bihar की राजनीति में क्या कुछ हो रहा है इसका एक अलग प्रश्न उठता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि ये दूसरी दफा है जब केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात करने पहुंचे हुए हैं। आपको बता दें कि 2025 के विधानसभा में ये कयास लगाए जा रहे थे कि जदयू एनडीए के साथ नहीं लड़ेगी, अगर लड़ती भी है तो मुख्यमंत्री का चेहरा क्या nitish kumar होंगे। लगातार ये प्रश्न उठ रहा था क्योंकि जिस तरीके से Bihar में अभी जदयू बनाम बीजेपी चल रही है, जिस तरीके से आपने देखा कि जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा पर लगातार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल हमला कर रहे थे शिक्षा के मुद्दे पर लेकर के, जिस तरीके से जो प्रश्न उठ रहे थे, यानी कि दोनों के बीच में विवाद चल रहा था। वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्री का मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात करना कहीं ना कहीं इस बात का मुहर लग गया है कि 2025 के विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री nitish kumar ही एक बार फिर से एनडीए के तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा होंगे। कल dharmendra pradhan से मुलाकातें हुई हैं, बातचीत भी हुई है और कयास ये लगाए जा रहे हैं कि जो बातें हुई हैं वो विधानसभा चुनाव को लेकर के हुई हैं, क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी लगातार ये बातें कह रही थी कि 2025 में आने वाले दिनों में बीजेपी का ही कोई मुख्यमंत्री का चेहरा होगा, तो ऐसे में प्रश्न उठ रहा है कि क्या मुख्यमंत्री कैंडिडेट के लिए एक बार फिर से Bihar की राजनीति में मुख्यमंत्री nitish kumar ही अगले मुख्यमंत्री बन सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से केंद्रीय मंत्री ने मुलाकातें की हैं। तो Bihar में 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव को भाजपा और जदयू मिलकर लड़ेगी। Bihar के मुख्यमंत्री इस चुनाव में ही सीएम पद के उम्मीदवार होंगे, उन्हीं के निर्देशन में चुनाव की रणनीति की जाएंगी। और केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan ने जब मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात की है तो उन्होंने ये बातें कहीं ना कहीं इशारों इशारों में कही है। दोनों के बीच राष्ट्रपति चुनाव को लेकर अभी कई अन्य मसलों पर बातचीत हुई है। dharmendra pradhan ने कहा है कि एनडीए में किसी तरह की कोई गतिरोध नहीं है। दोनों दल विभिन्न मुद्दों पर आपसी सहमति के आधार पर कार्य कर रही है। जदयू के साथ हमारा आत्मजा हुआ है, गठबंधन हुआ है, इसकी आम स्वीकार्यता है। इसके सकारात्मक नतीजे Bihar के चौतरफा विकास की खुलेआम है। राष्ट्रपति पद के लिए द्रौपदी मुर्मू की तरफ से एनडीए की उम्मीदवारी घोषित की गई है। एनडीए के सभी दलों ने आदिवासी समुदाय की शख्सियत को राष्ट्रपति पद के लिए समर्थन दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी चर्चा मुख्यमंत्री nitish kumar से की है। और साथ ही आपको बता दें कि जिस तरीके से Bihar में जातीय जनगणना होनी है उस मुद्दे पर भी चर्चाएं हुई हैं केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan से। दूसरी तरफ जो अग्निपथ योजना का विरोध मानसून सत्र में चल रहा है उस पर भी चर्चाएं हुई हैं। तो केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan मुलाकात किए हैं nitish kumar से। देखने वाली बात है कि आने वाले दिन में क्या वाकई में एनडीए के साथ मुख्यमंत्री nitish kumar का चेहरा nitish kumar का ही होगा, ये तो देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। आप जुड़े रहिए NBC 24 के साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी दर्शकों का।